Hello friends, my name is Balzaka आज हम पढ़ेंगे exercise 6.5 का question number first का first part आई स्टाट करते हैं सुधी question number first है हमारा side of triangles are given blowing to remind which of them are right triangle in case of a right triangle write the length of its happiness means देखिए आपका सीर्डिया गया गिवन आपको अगर यह right triangle होगा तो आपको यह बताना है इसमें कि right triangle है या नहीं अगर होगा तो इसके आपको length क्या बताना है hypotenuse बताना है तो देखिए कैसे बताएंगे देखिए बार पस इसकी triangle यह क्या बारा triangle आप आपको बताना है इसकी 7 cm यह है 24 यह ले लेते हैं और 25 यह ले लेते हैं A, B, C नहीं बताना है जब हम उसको solve करेंगे तो उसके बार जो answer है कब हो बताना जब यह right triangle होगा जब जब हम इसमें यह बारा sign रहेंगे यह बारा ओके देखिए अब देखिए इसमें कौनसा formula युज़ करें जिसे हो hypotenuse बार क्या होता है वो देखिए A square equal to A, B का square plus B, C का square ओके यह होता है So, A, C क्या हमारा A, C है हमारा 25 25 का square ओके और A, B A, B हमारा 7 7 का square B, C हमारा 24 24 का square ओके चुदेखिए 25 का square क्या होता है 625 ओके equal to 77 सा 49 24 का क्या होता है देखिए 24 multiply by 24 4 4 जा 16 4 2 जा 8 और 1 9 multiply में 2 4 जा 8 8 2 2 जा 4 6 9 10 11 12 13 14 15 16 17 क्या होता है 5 क्या होता है 5 7 6 ओके तो इनको add करते हैं पहरे देखिए 6 25 equal to add करनी क्या जाएगा इसमें 49 एड करते हैं 9 10 11 12 13 14 15 5 क्या होता है 7 8 9 10 11 12 2 क्या होता है पहरे पहरे 6 क्या है इसमें ये साइड क्या होता है है पहरे तो एक है 25 और ये अगे हमारा 25 तो हम लिखेंगे ये क्या हमारा इस आ राइट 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 आइगर ओके 15 क्या हरे दूष प्स्टारण प्स्टार्ण आइगर